हेलो फ्रेंड्स, आपका अपने इस चैनल डीबी CLASSES में स्वागत है। एक छोटी से कॉन्सेप्ट हम लेने जा रहे हैं, छोटा सा ट्रिक। अक्सर कर आपको SQUARE फाइंड आउट करना होता है दो नंबर्स का, ठीक है। आप जैसे वन से लगा के नाइन तक के स्क्वायर्स तो बहुत इजी निकाल लेते हैं, बट अगर यही टू डिजिट नंबर आ जाता है, जैसे इलेवन आ गया, ट्वेल्व आ गया, थर्टीन आ गया, ऐसे आगे से आगे सपोज 99 तक के नंबर्स आ गए, उनका SQUARE निकालना है, तो स्टार्टिंग के कुछ नंबर्स के तो SQUARE आप लर्न कर लेंगे, ठीक है। बट और बड़ी डिजिट्स आ गई टू डिजिट नंबर में, तो उनके SQUARE आप कैसे फाइंड आउट करेंगे? उनके लिए एक शॉर्ट ट्रिक है, ठीक है, उसको हम यूज़ करके इजी गोइंग फाइंड आउट कर सकते हैं। तो शॉर्ट ट्रिक क्या हो, अगर टू डिजिट कोई भी नंबर है, ठीक है, टू डिजिट जैसे सपोज कोई फोर्टी टू या फोर्टी थ्री या सपोज ट्वेंटी फोर है, जैसे ट्वेंटी फोर का SQUARE आप जानते हैं फाइव सेवन सिक्स है। अब इसको इस ट्रिक से यूज़ करेंगे तो टू डिजिट नंबर में टू डिजिट नंबर की अगर बात करें तो उसमें टू डिजिट नंबर में दो चीज़ें होती हैं, एक होता है यूनिट डिजिट, यूनिट डिजिट और दूसरा होता है टेंथ डिजिट, ठीक है। आप जो ट्रिक यूज़ करने जा रहे हैं उसमें आपको क्या करना है, इस तरीके से तीन ब्लॉक्स लेने हैं, ठीक है। फर्स्ट ब्लॉक में ये जो यूनिट डिजिट आपका आएगा, यूनिट डिजिट, इसका SQUARE कर देंगे। सेकंड ब्लॉक में आप यूनिट डिजिट और टेंथ डिजिट का मल्टीप्लिकेशन करेंगे, ठीक है। यूनिट और सपोज यहाँ पे टेंथ डिजिट पे मैंने एक्स ले लिया, यूनिट पे वाई लिया, तो एक्स इंटू वाई करके उसका ट्वाइस कर लेंगे, ठीक है। एक्स इंटू वाई उसको ट्वाइस डबल करेंगे और फिर लास्ट में टेंथ डिजिट जो वैल्यू है उसका SQUARE कर देंगे। प्रैक्टिकल एग्जांपल लेता हूँ। सपोज मैंने लिया ये ट्वेंटी फोर लिया, ये टू डिजिट नंबर, इसका SQUARE मुझे करना है, तो आपको क्या करना होगा, टू पार्ट्स किया आपने, यूनिट डिजिट का आपने किया SQUARE, ये लीजिए। फिर आपको क्या करना है, इन दोनों डिजिट्स का मल्टीप्लिकेशन करके ट्वाइस करना है और फिर टेंथ डिजिट का आपको SQUARE करना है, ठीक है जी। तो चलो करते हैं भाई। यूनिट डिजिट का SQUARE किया तो आ गया आपका सिक्सटीन, फोर टू जा एट और eight into two again sixteen, okay, और टू SQUARE फोर हो गया। अब आप जानते हैं ये ten digit number, two digit number है, तो यूनिट डिजिट तो हम हमेशा यहाँ पे रखेंगे और टेन डिजिट को हम कैरी में ले जाके आगे प्लस कर देंगे। तो यहाँ पे यूनिट डिजिट सिक्स है, यहीं रखिए और वन को आप यहाँ ले जाके प्लस कर लीजिए, तो ये बन गया सेवनटीन फोर। सेम सिचुएशन आपको यहाँ भी यही करना है, यूनिट डिजिट को रखिए और टेन डिजिट को आगे शिफ्ट कर दीजिए, प्लस कर लीजिए, तो हो गया फाइव। तो फाइनली इनको एक साथ लिख लीजिएगा, तो फाइव सेवन सिक्स आ गया। और देखिए हमने ट्वेंटी फोर का SQUARE फाइव सेवन सिक्स लिया था। तो और कोई भी अदर नंबर ले लीजिए, सपोज आप थर्टी टू ले लीजिए, इसका SQUARE कीजिए, same situation, two unit digit का आपने किया SQUARE, बाकी दोनों डिजिट्स का मल्टीप्लिकेशन किया थ्री इंटू टू और इनका ट्वाइस कर लीजिए और ये थ्री का स्क्वायर कर लीजिए। ये आप ऑरली कर सकते हैं। नाइन थ्री टू जा सिक्स सिक्स टू जा ट्वेल्व प्लस फोर। अब ये फोर यूनिट डिजिट है तो ऐसे लिखिए, टू डिजिट आ गया तो यूनिट डिजिट को यहीं लिखिए और टेन डिजिट को प्लस कर लीजिएगा आगे, तो ये हो गया टेन, तो हो गया वन ज़ीरो टू फोर। आप चाहो तो इसको मल्टीप्लाई करके चेक कर सकते हो कि हमने सही किया या नहीं। तो टू टू जा फोर, ठीक है, थ्री टू जा सिक्स, अगेन थ्री टू जा सिक्स एंड टू थ्री थ्री जा नाइन, फोर सिक्स सिक्स ट्वेल्व और ये टेन, वन ज़ीरो टू फोर। कोई भी नंबर आप उठाइए, even thirty five, forty five, sixty, suppose ये नाइन्टी एट में ले रहा हूँ, नाइन्टी एट का स्क्वायर करने जा रहा हूँ, सेम सिचुएशन, यूनिट डिजिट का स्क्वायर कीजिए, फिर दोनों डिजिट का मल्टीप्लिकेशन उनका ट्वाइस कीजिए और फिर यूनिट डिजिट टेन डिजिट का स्क्वायर। तो चलिए सिक्सटी फोर और नाइन इंटू एट कीजिए तो नाइन एट जा सेवेंटी टू, इसका डबल कीजिए, टू से मल्टीप्लाई कीजिए, डबल करने का मतलब टू टू जा फोर, फोर टू जा सेवन टू जा फोर्टीन, तो वन फोर्टी फोर आ गया। आगे नाइन स्क्वायर एट्टी वन। अब यहाँ आपको देखना है यूनिट डिजिट को एज इट इज लिखिए, टेन डिजिट को यहाँ प्लस कर लीजिए, तो वन फोर्टी फोर में सिक्स प्लस करो तो ये हो गया ten five one eighty one forty. अब यहाँ यूनिट जो है वो ये एज इट इज आएगा, बाकी ये पूरा कम्प्लीटली यहाँ आगे प्लस हो जाएगा। तो देखिए क्या हो गया, फाइव पॉइंट सिक्स और एट वन नाइन। अब इन सबको एक साथ लिख दीजिए, लिख दीजिएगा तो सिक्स नाइन जीरो फोर, ठीक है, ये हो गया नाइन्टी एट का स्क्वायर। आप चाहो तो चेक कर लो, बिल्कुल एग्जैक्ट आएगा। ओके, तो कोई भी नंबर आप ले सकते हैं, इस मेथड को यूज करके कर सकते हैं। इसका कंक्लूजन ये निकला कि आपके टू नंबर, सपोज ये टू डिजिट नंबर है, ठीक है, ये टेन, टेन, टेन जो रिप्ले, रिप्रेजेंट कर रहा है वो टेंथ प्लेस को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो यूनिट डिजिट का आप करेंगे स्क्वायर, फिर इन दोनों डिजिट्स का क्या करेंगे, मल्टीप्लिकेशन करके ट्वाइस कर देंगे और फिर टेंथ डिजिट का स्क्वायर करेंगे। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, टू डिजिट में हमेशा जो टेंथ डिजिट वाला नंबर आएगा, जैसे टू डिजिट नंबर वापस यहाँ पे आ गया तो उसको आगे कैरी में सेंड कर देंगे, जैसे हमने यहाँ पर किया था, ठीक है ना। तो कोई भी नंबर उठाओ, कुछ भी ले लो, थर्टी टू सपोज लिया मैंने तो टू स्क्वायर थर्टी टू तो ऑलरेडी हम कर चुके हैं, कोई और उठा लीजिए, थर्टी फोर लीजिए तो ये फोर स्क्वायर यूनिट डिजिट, ठीक है, और इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन इंटू टू और नेक्स्ट टेन डिजिट का स्क्वायर, तो इम्प्लाइज रेट देखिए क्या हो जाएगा, नाइन फिर थ्री, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर और ये सिक्सटीन। अब आपको क्या करना है, सिक्सटीन का सिक्स यहाँ रखना है, इसको इधर भेजिए, ट्वेंटी फाइव हो गया, ट्वेंटी फाइव में फाइव यहीं रखेंगे और टू को वापस सेंड कर देंगे तो यहाँ नौ, नाइन वन इलेवन, नाइन और टू इलेवन, ओके, तो आ गया फाइनली वन वन फाइव सिक्स, ठीक है, ये 34 का आपका स्क्वायर हो गया। तो इस तरह के क्वेश्चंस आप कर लीजिए। टू डिजिट कोई भी नंबर होगा 11 से लगा के 99 का उनका स्क्वायर इजी गोइंग आप फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो करिए इस ट्रिक को एंजॉय कीजिए और कैलकुलेशन अपनी ओरली ओरली प्रैक्टिस कीजिए और कैलकुलेशन अपनी फास्ट कीजिए। ये एक छोटी सी ट्रिक थी जो हमने डिस्कस किया। ओके, आपको अच्छी लगी तो ज़रूर कमेंट्स कीजिएगा।